जब साधूं की अत्याएं हो रही हूँ जब वर्तों के गले कट रहे हूँ और वलातकारियों का पता नहीं लग रहा हो तो हिंदुत का एजेंडा और विकास का एजेंडा ये दो बाते हैं जो प्रोजेक्शन पूरे देश में नरेंदर भोधी जी ने अपना करने की कोशिस क मैं अपने मोटा भाई को मोटा बाई कहती रही हूँ में उनको सेवंटी से जानती हुँ मुझे उनके वारे मैं अच्छी तरह से मालू है मैं ऐसा मानती हूँ कि नरेंदर भूधी जी विकास पूरुष नहीं है विनाशपूरुष है और उन्होंने गजरात का विनाश किया है और वो जो GDP का दावा कर रहे हैं वो फर्जी है वो जो BPL का दावा कर रहे हैं कि ब्लो पावर्टी लाइन लोगों की संख्या यहां घटी है मैं नरण्वोजी को कहूंगी कि मेरे साथ को एक डाओं में चले जहां BPL की लिस्ट बनी है और यह दिखाने के लिए कि गु हुई है कि गुजरात इन पास सालों में दुगना करश्दार हुआ है गुजरात के उपर जितना पहले ड्राफ ओवर ड्राफ्ट इंथा ठीक दुगना हो गया है तो विकास कहां हुआ विनाश हुआ इस तरी भी असुरक्षित हुई और हिंदू और मुसल्मान दोनों कि लोग हमको चुम्ते से भी चुना नहीं चाहिए है कि सादू को डरा नहीं सकते आप लेकिन सादू भी समाज के लिए अपना कंसरन तो रखता है यह वरीड और मैंने मैं आपको बताओ ऐसा शोग और ऐसा भाई पतला ग्रीफ और फिर मैंने खुद गुजरात में नहीं नहीं देखा कभी मैं तो आश्री चकिर हूं कि यह नरेंद्र मोदी नी क्या कर दिया इसलिए मैंने उनका नाम विकास पुरुष्ट की जिए विनाश पुरुष्ट इसलिए तो रखा है मुझे लगता है कि मोदी को जो बहुत बड़ा बना दिया है यह मीडिया ने गुब